आज जो हमारे गेस्ट हैं यहाँ पर पीशे बैक स्टेज पर उनको किसी भी तरह के कोई भी इंट्रोडक्शन की जरुवत नहीं है। आप सब लोग उनको बहुत अच्छे से जानते हैं और उनको बहुत प्यार करते हैं। प्लीज गेविन अनजएटिक इंवर्म वेलकम तो वन अनली डॉक्टर विकास दिवय कीटी सार। मैं सबसे पहले आपको दन्यवाद देना चाहता हूं। क्योंकि जब से मैंने सीरी शुरू करी है तब से हमारे कमेंट सेक्शन में कोई भी एक भी एस वीडियो नहीं है जहां पर आपका नाम ना दिखा हूं। कई बर मुझे ऐसा लगता है देख करके कमेंट सेक्शन को कि यह मैं अपने चैनल पर हूं। मैं सोचल मीडिया पर बहुत कम एक्टिव रहता हूं तो मुझे आइडिया नहीं था इस वागता है। पर मैं थेंक्फिल हूं कि आपने बुलाया इस लाइक संझा है कि मैं आप रहा हूं। चर प्यार बहुत करते हैं बच्चे आपको मतलब इतना प्यार है जिसकी कोई हद नहीं है। मैं ठीक कह रहा हूं गलत कह रहा हूं। कि आप रहा हूं। यह जो नहीं है। आप लोग जो जाहें जैसे चाहें इनसे क्वेशन सकते हैं। इस लाइफ में जब भी कोई सिच्वेशन आती है कि जिसमें दो रास्ते हैं प्रैक्टिकल और एक एक एमोशनल तो बैलेंस आउट कैसे करना है। एमोशनल और प्रैक्टिकल करने ही हूं। तो फैसला करने से बचना चाहिए, especially बड़ा फैसला, छोटा तो ठीक है, कि आपके दोस्त ने कहा कि दोस्त नी एक फिल्म ही देखेगा मेरे साथ, आप एमोशनल हो जाके देख लिए फिल्म क्या होगा, कोई नुकसान नहीं होगा, पर कोई ये कहे कि तो मुझसे प्यार नही हो जढए कोई फैसलोफ, प्रैक्टिकल इतना नहीं हो जाना है कि आप माश्यी रोबोट या पथर बन जानां, क्योंकि आप कितले भी एमोशनली सकसुने हैं, स्टेबल, नहीं है, इमोशनली इमोशनली वेल बीन के स्टेट में नहीं है तो आपके सक्सेस किसी काम के नहीं है एक दम मिनिंगलेस है इसलिए इमोशन को खारिज करके जियेंगे तो शायद कुछ एचीवमेंट्स बड़ी हो जाएं पर वो किसी काम के नहीं है केवल इमोशन पे चलेंगे तो होते हैं कि एचीवमेंट्स जिंदगी में ज्यादा होना पाएं तो बैलेंस की बात और सबसे अच्य तरीक है जब बहुत इमोशन हों इंटेंशीडी बहुत ज्यादा हो सिर्फ एक तरीका में जोपनाता हूं उस क्षण में फैसला नहीं करना है कुछ भी हो कोई कितना भी प्रेशराइस करें सिर्फ इतमें बोलिए कि मैं 24 हिंटे बाद आपको थोड़ा सोच हूँ है इस वाट में और यदि आपने उस मोमेंट से खुद को बाहर निकाल लिया तो फिर आप डिटेच हो के देख पाएंगे और थोड़ा सा प्रेक्टिकल एलिमेंट भी रहे इमोशनल एलिमेंट भी रहे वह फैसले सबसे अच्छी रहेंगे ला करना सफल हुआ हो तो बड़ा मुश्किल है सुसाइटी में उनको शाय दिकत नहीं है अब वो लड़की प्रेक्टिकल नहीं है कि मैं तुम से शाजी करूँ यह कह कि अगर हट जाती है और शाजी करती है किसी ऐसे व्यक्ति से जो बहुत सफल है I know मैंनी सच्पीपर परसनल करोड़ रुपए के दहेस के ओफर साइए साफ ठुकरा के कहा कि मैं जिंदगी एक ही व्यक्ति साथ गुजर सकता हूं जो मेरे साथ है और हैं बहुत खुश हैं अब कोई कह सकता है उनके परिवार में किसने प्रेक्टिकल फैसा नहीं किया इमोशनल फैसला किया पर अल्ट किसमें आपका चैनल तो शैद देश में सबसे बड़ा चैनल है आप चाहें तो कितना नहीं कमा लें मुझे कुस दिन पहले कि एजन्सी के लोग मिले जिनोंने बताया कि इनकी जैसी ख्याती है उस लेबल पर महीने में कोई 5-10 करोड भी कमाना चाहे तो कमा सकता है राम से इस यूटीब चैनल से तो मैंने पूछा कि वो कौन सी चीज है जो आपको इतना मजबूत बनाती है कि आप नहीं से रास्टे पर जाते मैं वो जानने में इंट्रेस्टेड हूं तो दस मिनिट की बात के बद मैं समझ में आ गया क्योंकि अगर मैं अपनी वैल्यू के ही खि वो जो प्रही है उनके इमोशन के साथ खेलने लगो इतना प्रैक्टिकल को बेमत होना इतना इमोशनल मोत होना कोई आपको बेवकू की बना सके बात बात पदेवकू बनाता रहे और बैलेंस जिदगी जो है ना मध्य मार्ग में है जिदगी एक्श्ट्रीम पर नहीं है गड़ी फरियोगे